Hello friends, welcome to my YouTube channel. और कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे। और आज हम बनाने वाले हैं दूध में भीगी हुई suji ke laddu. और ये बहुत जल्दी तैयार हो जाता है फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा सामान की ज़रूरत नहीं पड़ती इसमें और बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार होता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर ले लिया है हमने एक कटोरी सूजी और ग्राम में देखा जाए तो ये 200 ग्राम के करीब सूजी है और आप बारीक या मोटी कोई सी भी सूजी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसी के साथ हमने यहाँ पर कुछ dryfruits लिया है। तो फ्रेंड्स, आपको जो भी dryfruits पसंद हो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर बादाम, काजू और ये हमने नारियल का जो ग्रेट करके बुरादा लिया है वो है, और साथ में है आ, मगज यानी तरबूजे का बीज, खरबूजे का बीज कहिए, तरबूजे का, तो वो हमने ले लिया है। तो आपको जो पसंद है आप वो ले सकते हैं। इसी के साथ हमने लिया है चीनी और इसे हम मिक्सर में पीस लेंगे। और साथ में ले लिया है milk powder, ये छः चम्मच है और पूरी तरह से ऑप्शनल है। और यहाँ पर है घी, तो घी हम अपने अकॉर्डिंग यूज़ करेंगे, जहाँ जितनी ज़रूरत पड़ेगी उस हिसाब से। तो चलते हैं आगे की तरफ। तो यहाँ पर हमने रख लिया है एक बाउल और डाल देंगे उसमें सूजी। तो यहाँ पर जिस कटोरी से हमने सूजी लिया है उसी कटोरी से हम दूध डालेंगे, यानी उतना ही दूध डालेंगे। तो एक कटोरी भर करके हमने दूध ले लिया है और पूरा दूध इस सूजी के अंदर डाल देंगे और मिलाते जाएंगे। और फ्रेंड्स, इस बात का ज़रूर ध्यान रखें कि जितनी सूजी है उतना ही दूध लें, नहीं तो ज़्यादा टाइम लग जाएगा इसे बनाने में। तो बस हमने इसमें सारा दूध डाल दिया है और अच्छी तरह से इसको कर लेंगे मिक्स इस तरह से। और फिर से इसे हम 10 मिनट के लिए रेस्ट के लिए छोड़ देते हैं ताकि सूजी अच्छी तरह से फूल जाए। अब यहाँ पर 10 मिनट बीत चुके हैं तो देख लेते हैं और आप देख सकते हैं कि सूजी कितनी अच्छी तरह से फूल चुकी है और इसकी क्वांटिटी भी ज़्यादा हो चुकी है फूलने के बाद। बस इसी तरह का टेक्सचर हमें चाहिए था। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। अब यहाँ पर रख लिया है एक कढ़ाई, डाल देंगे दो से तीन चम्मच घी। और जो dryfruits हमने लिया था ना उसे अच्छी तरह से कट कर लिया है इस तरह से छोटे बड़े टुकड़ों में। और अब सारे dryfruits को इस घी के अंदर डाल देंगे और दो से तीन मिनट हम लो फ्लेम पे भून लेंगे। बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, बस दो से तीन मिनट भूनेंगे। और इसी के साथ हम मेलन सीड भी डाल देंगे और भूनने के बाद इसका स्वाद भी बहुत अच्छा आता है फ्रेंड्स। और सिर्फ जो ग्रेट किया हुआ नारियल है उसे रहने देंगे, उसे नहीं भूनना है। और बस इस तरह से हल्के हल्के हम इसको भून लेंगे। अब ये भून चुका है तो इसे निकाल लेंगे एक प्लेट में। और सेम कढ़ाई में ही हम डालेंगे एक चम्मच और घी। तो अभी हम एक ही चम्मच डाल रहे हैं, अगर बाद में आवश्यकता हुई तो एक दो चम्मच और हम डाल देंगे। तो बस इसी स्टेज पे डालेंगे जो हमने सूजी को भिगा करके रखा हुआ है वो।
और यकीन मानिए फ्रेंड्स, इस तरह से आप बनाएंगे बहुत ही टेस्टी लड्डू बन करके तैयार होता है। तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और हाँ फ्रेंड्स, यदि आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो प्लीज़ लाइक शेयर करें और यदि आप हमारे channel पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। तो इसे हम इस तरह से चलाएंगे और स्टार्टिंग में फ्रेंड्स ये चिपकता है तो आप चलाते रहें, बाद में ये फिर पैन को छोड़ना शुरू कर देगा। तो इसे हम आराम आराम से इस तरह से चलाते जाएंगे और गैस का फ्लेम हमें लो टू मीडियम ही रखना है, हाई फ्लेम पर इसे हमें नहीं पकाना है। और ये देखिए फ्रेंड्स, सूजी ने पूरी तरह से पैन को छोड़ना शुरू कर दिया है, बट ये अभी तक पका नहीं है, इसे अभी हमें और भूनना है। और ये पूरी तरह से जब रेडी हो जाएगा तो एकदम सूजी की तरह ही अलग-अलग दिखना शुरू हो जाएगा। तो इसे हमें चलाते हुए ही भूनना है। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, ये कुछ इस तरह से दिखना शुरू हो गया है। आप देख सकते हैं कि ये अलग-अलग होना शुरू हो गया है। और इसी तरह से हमें दो से तीन मिनट और पकाना है, फिर ये पूरी तरह से रेडी हो जाएगा। तो यहाँ पर दो से तीन मिनट हो चुके हैं और कुछ इस तरह से ये दिखना शुरू हो गया है। बस इसी स्टेज पे हम डालेंगे milk powder. और फ्रेंड्स, हमने पहले भी बताया है कि ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, पर आप डालेंगे तो बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है और एकदम मिठाई की तरह स्वाद आता है। तो ज़रूर एक बार डाल के ट्राई कीजिएगा, नहीं है तो स्किप कर सकते हैं। और अब इसको हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। milk powder को हमने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब इसी स्टेज पे डालेंगे ग्रेटेड नारियल। और फ्रेंड्स, इसकी जगह पे आप नारियल का बुरादा भी इस्तेमाल कर सकते हैं, तो जो आपको पसंद है वो आप डाल सकते हैं। और इसे भी हम कर लेंगे अच्छी तरह से मिक्स। और अब यहाँ पर डाल देंगे आधा चम्मच इलायची पाउडर। तो मिठाई बना रहे हैं फ्रेंड्स, तो मिठाई का फ्लेवर तो लाना बनता है, तो हम डाल देंगे इलायची पाउडर और इसे भी कर लेंगे अच्छी तरह से मिक्स। और इसी के साथ हमने गैस का फ्लेम कर दिया है ऑफ। और जो dryfruits हमने भून करके रखा हुआ है उसे भी इसमें मिक्स कर लेते हैं। और ये मिक्स हो चुका है। अब हम इसको एक थाली में निकाल लेते हैं और इसे थोड़ी देर के लिए ठंडा होने देते हैं। तो फ्रेंड्स, इसे हमने निकाल लिया था एक थाली में और ये इतना ठंडा हो चुका है कि हम इसे हाथों से छू सकते हैं। बस इसी स्टेज पे इसमें मिलाएंगे चीनी, जो हमने चीनी पीस करके रखा हुआ है वो इसके अंदर ऐड करेंगे। तो फ्रेंड्स, आप मीठा अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर यूज कर सकते हैं। अगर आपको कम मीठा पसंद हो तो कम डालें, अधिक पसंद हो तो अधिक डालें, तो अपने हिसाब से मिठास रख सकते हैं। तो सारा चीनी हमने इसके अंदर ऐड कर दिया है।
और अब चीनी डालने के बाद इस मिक्स में अच्छी तरह से चीनी को मिला लेंगे। और ये मिलाने के बाद कुछ इस तरह से तैयार हो गया है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं। और इसका हम थोड़ा थोड़ा सा पोर्शन लेंगे और लड्डू की तरह शेप दे देंगे। और ये कितना इजीली बन करके तैयार हो जाता है फ्रेंड्स, और टूट करके गिरता भी नहीं है। बहुत ही अच्छा शेप बन करके तैयार होता है लड्डू का। आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से तैयार हो गया है हमारा लड्डू। और इसी तरह से हम सारे लड्डुओं को बना करके तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर सारे लड्डू हमने तैयार कर लिए हैं, आप देख सकते हैं। और ये उतना ही टेस्टी है फ्रेंड्स जितना देखने में ये टेस्टी लग रहा है। तो आप भी इसे एक बार बनाएं और ट्राई कीजिए और हमें कमेंट करके बताएं फ्रेंड्स कि कैसा लगा। और यदि आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। And thank you.